जिस सूरिया का हो रात विरोध हर्बजन सिंग ने उस सूरिकुमार यादो के समर्थन में बोल दी बहुत बड़ी बात कहा प्रमास्त्र है ये खिलाडी बड़े बड़े दिगज जिस खिलाडी को चिंता का विसे बता रहे थे हरबजल सिंग को उसमें दिखता है गेम चेंजर वाली क्यालिटी नमबर पांच पर सुरुकुमार यादो को दे दी जगे जो सूरिया करता है वो ना विराट कर पाएंगे ना सुमन गिल कर पाएंगे ना स्रेस आयर कर पाएंगे अपने बल्लेबाजी से पल भर में पलट देता है मैच वंडे को खेलता है टी टुन्टी की तरह दिगज खिलाडियों को नहीं हो रहाब सूरिकुमार यादो के टैलेंड का ऐसास वंड कप में मौका मिलते ही गार देगा जंडा जी सूरिकुमार यादो एक ऐसा नाम जिनको महस्ती टुन्टी का पलेयर कहा जाता है कई दी गज खिलाड़ी इस खिलाड़ी के विशाय में सवाल उठा चुके हैं सूरिकुमार यादो के खेलने की सैली को लेकर कई दी गज खिलाड़ी ये मानते हैं कि ये खिलाड़ी वंडे फार्मेट का खिलाड़ी नहीं है हलाकि ऑस्टेलिया के खिलाफ लगातार दो मैच में लगातार दो असातक लगा कर सूर कुमार यादो ने अपने फॉर्म में वापसी करने के कुछ नजारे को पेश किया जिससे ये पता चला कि कैसे ये खिलाडी अपने पोटेंसिल को दिखा रहा है जहाँ एक तरफ लगातार विरोत का सामना और आल उचनाओ का सामना सूर कुमार यादो लगातार कर रहे हैं तो वहीं दूसरी और हर्बजन सिंग ने कहा है कि सूर कुमार यादो का परियोग भारती टीम को वर्ल्ड कप में ब्रहमास्त के तौर पर करना चाहिए हर्बजन सिंग ने दैनिक जागरर से कहा कि स्रेय सायर, विराट कोईली, रोईस सर्मा, सुमन गिल एक तरह के बल्लेबाज हैं ये परते एक गेत पर एक रन बनाएंगे लेकिन अगर सूर कुमार यादो 30 गेत खिल गए तो वो 60-70 रन बना सकते हैं आपको टीम में कोई ना कोई ऐसा बल्लेबाज चाहिए जो गेम को विपच्ची टीम से दूर ले जा सके ऐसी चमता का प्रियोग ब्रमास्त के तोर पर होना चाहिए उसे बाहर बिठा कर बरबाद नहीं करना चाहिए आप आकडे को ध्यान में ना रखते हुए ये देखिए कि सूर कुमार यादो क्या कर सकते हैं हमें पता है कि सूर्या एक ऐसे खिलानी है जो गेम बदल सकते हैं अगर चार आउट हो गए और जिमदारी लेनी है तो सूर कुमार यादो यह भी कर सकते हैं अगर ऐसी ही प्रस्तितिया है और counter attack करना है तो सूर्कमार यादो वह भी करके दिखा सकते हैं। हरवजन ने कहा कि वर्ल्ड कप में रोहित और सुमन को उपनिंग करनी चाहिए। फस्ट डाउन पर विराट के बाद चौथे नंबर पर केल राहूल को देखना चाहता हूँ। झाल झाल झाल